सत्रह जुलाई दो हज़ार तेईस सोमवती अमावस्या, करें इन पांच वस्तुओं का दान, पितृ प्रसन्न होकर देंगे आशीर्वाद। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे साल दो हज़ार तेईस में सावन मास की हरियाली अमावस्या पर बन रहे सोमवती अमावस्या के शुभ योग, शुभ मुहूर्त, तिथि, पूजा विधि और सोमवती अमावस्या पर किए जाने वाले पांच महादान के बारे में जो पितरों को प्रसन्न करने के लिए सबसे खास माने जाते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में।
शास्त्रों के अनुसार साल में आने वाली सभी अमावस्या का खास महत्व है, लेकिन सावन माह की अमावस्या बेहद शुभ होती है। यह महीना शिव कृपा पाने के लिए उत्तम समय होता है। इस साल सावन मास की अमावस्या सत्रह जुलाई सोमवार को पड़ रही है। इसे हरियाली अमावस्या भी कहते हैं। खास बात यह है कि इस दिन सोमवार होने से सोमवती अमावस्या का संयोग बनेगा, जो कि बेहद दुर्लभ माना जाता है। आइए जानते हैं सावन के महीने में आ रही सोमवती अमावस्या तिथि, शुभ मुहूर्त और इस दिन किन चीजों का दान करना शुभ होता है। सावन अमावस्या शुभ मुहूर्त दो हज़ार तेईस। साल दो हज़ार तेईस में सावन सोमवती अमावस्या सत्रह जुलाई सोमवार को है। अमावस्या तिथि प्रारंभ होगी सोलह जुलाई रात्रि दस बजकर आठ मिनट पर। अमावस्या तिथि समाप्त होगी अठारह जुलाई प्रातःकाल बारह बजकर एक मिनट पर। स्नान दान का समय होगा सुबह चार बजकर बारह मिनट से सुबह चार बजकर तिरपन मिनट। अमृत मुहूर्त होगा सुबह पाँच बजकर चौंतीस मिनट से सुबह सात बजकर सत्रह मिनट। शुभ मुहूर्त होगा सुबह नौ बजकर एक मिनट से सुबह दस बजकर चौवालीस मिनट। शाम की पूजा का शुभ मुहूर्त होगा शाम पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से रात सात बजकर बीस मिनट। आइए जानते हैं सोमवती अमावस्या के दिन किन वस्तुओं का दान करना चाहिए। तिल का दान। अमावस्या तिथि पितरों की तिथि मानी जाती है। पितरों को प्रसन्न करने के लिए काले तिल का दान प्रभावशाली होता है। सोमवती अमावस्या के खास संयोग पर काले तिल का दान करना चाहिए। दान करते समय पितरों को ध्यान कर दान करें। धार्मिक मान्यता है कि आप जो वस्तुएं दान करते हैं पितरों को प्राप्त होती हैं। वस्त्र का दान। गरुड़ पुराण के अनुसार सोमवती अमावस्या पर धोती, गमछा समेत अन्य वस्त्रों का दान करने से पितृ प्रसन्न होते हैं। इस दिन पितरों के निमित्त वस्त्र दान करना बहुत ही शुभ होता है। अनाज का दान। शास्त्रों के अनुसार अमावस्या के दिन किसी जरूरतमंद या पशु पक्षियों को भोजन कराने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। सोमवती अमावस्या के खास दिन पर भूखे को भोजन कराना चाहिए। जरूरतमंद को तिल के लड्डू, तेल, अनाज का दान करना चाहिए। इससे पितृ प्रसन्न होते हैं। इस दिन पितरों को खुश करने के लिए चंद्रमा से जुड़ी चीजें जैसे दूध, चावल आदि का दान करना लाभकारी होता है। भूमि का दान। यदि आप क्षमतावान और संपन्न हैं तो पितरों को प्रसन्न करने के लिए सोमवती अमावस्या के इस खास संयोग पर भूमि का दान करें। शास्त्रों के अनुसार भूमि का दान महादान माना जाता है। पिंडदान। हिंदू धर्म में पिंडदान का बड़ा महत्व है। मान्यता है कि जिन लोगों ने अपने पितरों का पिंडदान किया है उन्हें सोमवती अमावस्या के दिन पितरों के लिए पिंडदान करना चाहिए। इससे पितृदोष दूर होता है।
फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियाँ पसंद आई हों तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।